हलो क्याप्रिकॉर्ण वेल्कम चुग्रोमा हिंदी चैरो और ये रीडिंग है मार्च के फोर्ट विक्ली और 23rd से लेकर 21st तक के लिए वैलिड है मैंने आपके कार्ट्स पहले से ही पूल कर लिये हैं लेट्स चेक कि आपके लिए क्या मैसेज़ेस हैं 7 of wands, 10 of swords and 8th strength Capricorn ऐसा लग रहा है मुझे कि आपके बारे में बहुत सारी ऐसी बाते हैं जिससे आप हर्ट हो रहे मेरे ख्याल से ये किसी तरीके की opinion हो सकती है लोगों की जो आपको हर्ट कर सकती है आपके बारे में किसी तरीके की बात आप सुन सकते अपने बारे में, जो कि आप बहुत हर्ट कर सकती है आपको, इसके अलावा किसी sadness में है आप, किसी relationship से move करने के कोशिश कर रहे हैं आप, शायद यहाँ 10 of swords से मुझे दिख रहा है, आप pain में हैं, आप depression में हैं, और 7 of wands से मुझे दिख रहा यह वो लोग हैं, जिन्हों ने आपको 10 of swords लिये हैं, जिन्हों आपको यह दुखी होने का कारण दिया है, और आप इन से लड़ने को तयार है, यह नहीं है कि आप 10 of swords के साथ, पूरी तरह से weak पढ़ चुके हैं, और आपके अंदर ताकत नहीं रही हैं, अपने आपको defend करन से, आपके अंदर एक नई strength है, यूनिवर्स की दियोई, जिसके कारण आप अपने पैरों पे खड़े हैं, और अपने दुश्मनों से आप पिलकुल लोहा लेने के लिए तयार हैं, और इन सब पे आप भारी पढ़ेंगे, देख रहे हैं, इन सब पे आप भारी तो, although यहां पे बहुत immense pain दिख रहा है मुझे, अगर मैं बात करूँ, career की या workplace की, तो ऐसा हो सकता है आपके साफ, maybe आपके किये हुए का credit कोई और ले जाए, चीक है, और ये चीज़ आपको बहुत irritate करेगी, आप इस बात को सामने दाना चाहिए अपने workplace पे, कि ये काम आ देने कि अगर कोई कोशिश करेगा तो, यहां strength का card है, आप इस वक्त दबने के mood में बिल्कुल भी नहीं है, किसी से, okay, in this fourth week, चलिए देखते हैं और कुछ cards, ten of cups, king of wands, knight of swords, okay, Capricorn, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये reading मुझे किसी third party situation के बारे में बता रही है, king of wands, usually married man, जात और married man को ये show करता है, हाला कि आप सबका relationship married man से नहीं हो सकता है third party में, और वैसे भी है general reading है, definitely सबसे resonate नहीं करेगी, पिछले विकी भी reading देखना चाहें आप, तो description box में उसका link होगा, और yearly reading का भी link आपको मिल जाएगा, बाट यहां king of wands से मुझे दिख रहा दिख रही है मुझे, chain of cups के साथ, यह आदमी बहुत stable है, काम्याब है, यह जिस भी तरीके की situation में है, यह बहुत dominant है, इसके अंदर कोई ऐसी quality थी, यह सब काफी attract हुए, इसने आपको promises किये, but at the end of the day, यह अपने family का पक्ष ले रहा है, शायद इसने आपको picture से out कर दिया है in this fourth week, ओके, आप जैसा response इससे चा रहे थे, वो response आपको नहीं मिला है, इसने अपने family की तरफ inclination show किया है, maybe इनोंने आपको कह दिया, या कह देंगे या आपसे, कि no, हमारा relationship possibly नहीं है, मुझे अपने family के साथ ही रहना होगा, इस तरह के कुछ false promises सामने आ सकते हैं, in this fourth week, Capricorn alert रहे, और अगर आप relationship में हैं किसी के साथ, तो आपका partner, अगर third party situation ऐसी वाकई में है, आपके case में, तो हो सकता है opposite side को, यानि आपके against जो भी third person है, उसको आपके partner से commitment मिल सकती है, और आप से ये promise तोड़ा जा सकता है, आप से जोनोंने promise किया था, वो इस promise को फिलाल से ये side में push कर देंगे, बेभी आपको ये भरोसा दें कि बाद में होगी चीजे, ये वो इस तरह की चीजे हो सकती है, कि आपरी कौन, again, knight of swords, मुझे दिख रहा है, आप बिल्कुल attacking mode पे है, आपको लग रहा है कि आपके साथ injustice हुआ है, आप ये feel कर रहे हैं कि जब इस person को अपना वादा पूरा नहीं करना था, तो वो आपको कैसे commitment दे सकता है, आप hurt हैं, आप दुकी हैं, आप 10 of swords से साथ बिल्कुल ही destroyed feel कर रहे हैं, मगर यहां strength का card है, ये knight of swords दिखा रहा है कि आप उतनी ही तेजी से एक person पे हमला करेंगे, ओके, आपने अपने अधिकारों की रक्षा की सोच ली है, with this 7 of wands मुझे दिख रहा है की, आप पोरी तरह ते खुद को defend करने के position में है, जो भी आपके सामने खड़ा होगा, उसको इस वक्त आपका racks जहलना पड़ेगा, गुसा जहलना पड़ेगा आपका, और आप उस पे भारी पड़ेंगे, आपने सोच लिया है, को दिखाने का no, मुझे granted में नहीं लिया जा सकता, यह नहीं चलेगा, कि मुझे जूटे promises दिया जाए, मुझे use किया जाए, उसके बाद मुझे side care दिया जाए, okay, Capricorn, यह चीज़ आपके अंदर है इस वक्ति यह, आप इन्हें शो करेंगे, judgment, the fool, the hermit, okay, Capricorn, एक और चीज़, मैं आपको बता हूँ, यहाँ तो card judgment का है, और एक और चीज़, यह card दोनों तरफ से resonate हो सकते हैं, maybe अगर आप किसी को abandon करेंगे, किसी ऐसे को, अपनी family के लिए, इसके साथ आप relationship में थे, तो आपको third party का wrath जहिलना पड़ सकता है, it's a temporary reading, so ज़्यादा इसको seriously रेने की कोई आभिशकता नहीं है, यह judgment का card है, किसी ना किसी facility पे आप जरूर पहुंच जाएंगे इस week, इस relationship को लेके, इस third party relationship को लेके, कि आपको आगे जाना है या नहीं, ओके, या यह person आपको judgment सुना देगा, जिससे आप heart feel करेंगे, maybe आप पे person बोले कि यह relationship आगे नहीं चल सकता, यह काम नहीं हो सकता, चीक है, और the fool का card मुझे यह show कर रहा है, कि या तो यह person foolish है, यह नहीं जानता कि आप जानते हैं कि आप अपनी रक्षा कैसे कर सकते हैं, आप किस तरीके से अपने, आपको protect कर सकते हैं, इनको नहीं पता यह चीज़, और एक और the fool का card का मतलब यह है, आप अगर इनके promises पर भरोसा कर रहे हैं, तो आप ना करें, तो कि the fool का card है, यहाप चीज़ी तैसे दिखरी है, वैसी है नहीं Capricorn, बिल्कुल नहीं है, एक और चीज़ी है, अपने family के साथ भी इतना खुश नहीं है, जितना आप सोच रहे हैं, जो person आपके साथ वादा खिलाफी कर रहा है, वो अपने family के members के साथ भी वही करेगा, the fool, आप प्लीज यह ना समझें कि other side सब कुछ ठीक होगा, no, this is not going to happen, और यहाँ पर the fool का card यह शो कर रहा है, कि आपको भी सोच समझ के फैसल लेने क जरुवत है, किसी पर बिना वज़ा भरसा ना करें, क्योंकि अधा hermit का card है, sadness है यहाँ पे, ठीक है, उसके अलावा आप तो sad है, यह person भी sad है, it's not like कि यह person इसके साथ, जो भी person है, third party है, इसके साथ बहुत खुश है, no, कहीना कहीं वो आपको भी मिस करता है, लेकिन वो जा जानता है कि आपके साथ चीज़े work out नहीं हो सकती, बस इसलिए वो आपसे दूर जाना चाहता है, और कोई कारण इसका नहीं है, Capricorn, ठीक है, और इस week में तो आपके लिए यही अच्छा होगा, कि आप इन situation से दूरी बनाए रखे, और आप बहुत fears हो जाएंगे, अगर workplace किसी ने आपका credit लेने की कोशिश की, ठीक है, King of Wands से मुझे दिख रहा है, कि मेभी आपको partiality feel हो सकती है, अपने workplace पे, आपको ऐसा लगेगा, कि जब दो employees equal काम कर रहे हैं, जो दूसरे को क्यो इतना importance मिल रहा है, और उसको लेके आप attacking mode पे आ जाएंगे, which is okay, ठीक है, लेकिन आपको यह सबनने की जरुवत है, कि बैसे भी आपको इस इंसान की जरुवत नहीं है, जो दो जगां partiality करता है, तो यह आपकी choice है, कि आप इस person के life में रहना चाहते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि आपको इस person को lesson देने के लिए, को special effort करने की जर messages for Capricorn, for the fourth week of March, messages for Capricorn, for the fourth week of March, archangel Michael, trusting heaven, you are safe, angels stand close, surrender your concerns and allow a miracle to other, okay, देखिए, आपकी reading के साथ बहुत अच्छा जा रहा है, you are safe, आप safe है, please 10 of sorts के साथ जारदा दुखी ना हो, क्योंकि आप safe है, जो हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है, maybe a person अच्छा है ही नहीं, मैंने जरसा की कहा, यह आप से नहीं commitment निबारा, other side भी नहीं निबाएगा ठीक है, यह सब अच्छे के लिए हो रहा है, और आप safe है, यह जो भी हो रहा है, आपको universe guide कर रहा है, और safe कर रहा है, angels stand close, जो angels है, वो आपकी रक्षा में खड़े, अगर आपको किसी ने false promises किया है, fake सपने लिखाए हैं, तो आप उससे अलग हो जाएं, क्योंकि यह सब जो miracle to happen, just leave it, जैसा कि मैंने कहा, इसको lesson देने के, इसको सबक सिखाने के लिए, आप अपना time मत waste कीजिए, अपने normal life जीए, अपने खुशी के लिए सो ज़रूरी है, वो कीजिए, अपने आप मेरा आकल सोंगे, आप अपने अच्छे पर ध्यान दे, इस person के पीछे अपना time मत जाया करें, अपना खुण ना जलाएं, ये रीडिंग थी आपके 4th week की, March की, I hope कि आपको अच्छे लगी होगी, थैंक पर वाचिंग, नेक्स वीडियो, बाई!